किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे youtube channel farmer friends में। जैसा कि आज आपने हमारे थंबनेल पर देखा कि आज हम broccoli के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, broccoli एक विदेशी सब्जी है। जैसे हम फूल गोभी, पत्ता गोभी की खेती करते हैं, ऐसे ही broccoli की भी खेती हमारे भारत में बड़े पैमाने पर की जा रही है। लेकिन इसकी खेती के लिए कुछ खास बातों का ध्यान देना पड़ता है, जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। किसान भाइयों, इस वीडियो को आप पूरा देखिए। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स के साथ पूरी जानकारी दूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और किसान भाइयों के पास शेयर करें, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि खेती से जुड़ी सारी जानकारी आपको मिल सके। जैसा कि किसान भाइयों, broccoli की खेती करने के लिए ठंड का महीना सबसे उपयुक्त माना जाता है। इसकी नर्सरी सितंबर से अक्टूबर के महीने में तैयार की जाती है। पूरे दो से ढाई महीने तक आप इसकी हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। बात करते हैं पॉली हाउस की, तो पॉली हाउस में आप इसकी खेती किसी भी समय कर सकते हैं। किसान भाइयों, broccoli की खेती दो वैरायटी में की जाती है, एक अर्ली वैरायटी और दूसरी होती है लेट वैरायटी। जो अर्ली वैरायटी होती है वो नब्बे दिन में तैयार हो जाती है और जो लेट वैरायटी होती है उसको तैयार होने में एक सौ बीस दिन का समय लगता है। अगर आप broccoli की खेती करना चाहते हैं तो अर्ली वैरायटी सबसे अच्छी होती है क्योंकि ये नब्बे दिन में तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, ये जो आप broccoli की खेती देख रहे हैं हमारे polyfarm में, ये अक्टूबर के महीने में लगाया गया था और अभी फरवरी की पंद्रह तारीख को इसका हार्वेस्टिंग चालू हो रहा है और करीब दस से पंद्रह दिन के अंदर इसका हार्वेस्टिंग पूरा हो जाएगा। ये जो broccoli आप देख रहे हैं, इसका साइज एवरेज के तौर पर देखा जाए तो पाँच सौ ग्राम तक होता है, या इससे ज़्यादा या इससे कम भी, चार सौ ग्राम या साढ़े चार सौ ग्राम। एवरेज माने तो आधा किलो यानी पाँच सौ ग्राम तक इसका वजन हो जाता है। Broccoli एक ऐसी सब्जी है जो बहुत ही न्यूट्रिशन वैल्यू से भरपूर है। हमारे भारत में धीरे-धीरे लोग इसे काफ़ी पसंद करने लगे हैं। शहरों में भी इसकी बहुत मांग है और ख़ासकर मेट्रो सिटी में इसकी कीमत सौ से ऊपर की रहती है। किसान भाइयों, broccoli में बीमारियों की बात करें तो इसमें बीमारियों का इतना अटैक नहीं होता है। यदि फंगस से रिलेटेड कुछ है तो कोई भी फंगिसाइड से दूर हो जाता है और डैम्पिंग जैसी बीमारियों को मैंने इसमें नोटिस नहीं किया है। हमारे polyfarm में कम से कम तीन साल से broccoli की खेती की जा रही है। अगर किसी किसान भाई को broccoli या अन्य खेती से जुड़ी जानकारी चाहिए तो वह हमें कमेंट में बता सकते हैं। और अगर कीड़े की बात करें तो इसमें पत्ते खाने वाले कीड़े लगते हैं जो छोटे-मोटे जैसे क्लोरीफोरिफस या नीमोएल से दूर हो जाते हैं। और बाकी इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होती है क्योंकि ये सर्दियों के मौसम में पैदा होने वाली सब्जी है, तो इसमें ज़्यादा कीड़े मकोड़े नहीं लगते हैं और बीमारियों का प्रकोप भी कम होता है।
किसान भाइयों, जब broccoli का हेड निकलना स्टार्ट हो जाता है तो हेड निकलने से लेकर हार्वेस्टिंग तक बहुत ही क्रिटिकल टाइम होता है। क्रिटिकल टाइम इसलिए होता है, यदि मौसम ख़राब होता है तो कीड़े मकोड़ों का प्रकोप ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं। यदि इसमें कोई भी रोग आता है ख़राब मौसम के समय तो आपको इसका निवारण करना होगा, क्योंकि कीड़े मकोड़े जो होते हैं वह broccoli को जल्दी ख़राब कर देते हैं और अगर ये ख़राब हो गई तो इसका मार्केट रेट डाउन हो जाएगा, इसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी। तो ये सबसे ध्यान देने वाली बात होती है। जब इसका हेड निकल जाए तो आपको अपने broccoli के पौधों को चेक करते रहना है कि कोई रोग तो नहीं है या कीड़े मकोड़ों का कोई प्रकोप तो नहीं है। यदि आपके मन में broccoli से रिलेटेड कोई सवाल है या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में अपना सवाल पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूं इस वीडियो में जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और किसान भाइयों के पास शेयर करें। और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें ताकि खेती से जुड़ी सारी जानकारी आपको मिल सके।